नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ सब लोग बहुत अच्छे हैं और आप लोगों सभी को गुप्त नवरात्रि की बहुत सारी शुभकामनाएं। 10 फरवरी से शुरू होगा, 18 फरवरी तक चलेगी गुप्त नवरात्रि। विशेष मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए विशेष माना जाता है। इस समय आप कितने बढ़िया से सजा रहे हैं या कितने अच्छे से पूजा कर रहे हैं, इससे ज़्यादा मायने रखता है कि आप पाठ क्या कर रहे हैं, साधना क्या कर रहे हैं। इस समय किया गया पाठ और साधना को किसी को नहीं बताना चाहिए। भले ही आपकी पूजा लोगों ने देखा कोई बात नहीं, पर जो भी साधना आप करेंगे, जो पाठ आप करेंगे, वो जितना गुप्त रूप से कर पाएंगे उतना ही आपकी मनोकामना पूर्ण होने का चांसेस बढ़ जाता है। इस समय माता की शक्ति बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और ध्यान रखें, लास्ट में कुछ बातें आप लोगों को बताऊंगी, ज़रूर सुन लेना, बहुत काम की बातें हैं। पूजा को आप चाहे तो अपनी मंदिर में कर सकते हैं, अपने अलग से चौकी लगाकर भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक लाल कपड़ा बिछा लिया है जिसके ऊपर चावल का आसन लगाया है और उसके बाद देखिए माता रानी, भगवान गणेश जी, भगवान लक्ष्मी जी को स्थापित किया है। चावल का आसन में हमने दीपक का प्रतिष्ठा करेंगे। अगर आप अखंड दीपक का प्रतिष्ठा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो सुबह शाम प्रज्वलित करने वाली नॉर्मल दीपक का भी आप लोग स्थापना कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल सरल तरीके से मैं दिखा रही हूँ, इसीलिए यहाँ पे देखिए मैंने नॉर्मल से एक दीपक का जो है ना स्थापना किया है। माता रानी की जयकारा लगाते हुए, जय माता दी की जयकारा लगाते हुए आपको दीपक का प्रज्वलन करना है। दीपक को आह्वान करना है कि हे अग्निदेव आप आइए, शुद्धिकरण के स्वरूप में आप आइए और इस पूजा को संपूर्ण करने में आप हमारी मदद करें। इसके बाद देखिए आप धूप प्रज्वलित कर दीजिएगा, जगह थोड़ा सा शुद्ध हो जाते हैं और जो जहाँ पे आप पूजा कर रहे हैं उस जगह थोड़ी सी पॉजिटिव एनर्जी आती है। इसके बाद देखिए एक लोटा में थोड़ी सी जल हम ले लेंगे, फूलों की मदद से जल की थोड़ी थोड़ी छींटा देते हुए ओम गांग गणेशाय नमो, ओम गांग गणेशाय नमो, ओम गांग गणेशाय नमो, ओम माता लक्ष्मी नमो नमः, माता लक्ष्मी नमो नमः, इस तरह से आप उनको स्नान कराए। उसके बाद कलावा स्वरूप वस्त्र चढ़ाए। वस्त्र चढ़ाने के समय ओम वस्त्रम समर्पयामि ऐसे मंत्र के साथ आप चढ़ा सकते हैं। इसके बाद देखिए आप जनेऊ चढ़ा दीजिए भगवान गणेश जी को। जनेऊ डेली चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पहले दिन भी चढ़ाएंगे तभी भी हो जाता है। फिर लाल रोली की टीका कर लीजिएगा और जब भी पूजा टीका जनेऊ चढ़ाएंगे उन भगवान का नाम लेते हुए। फिर थोड़ी सी हम अक्षत चढ़ाएंगे भगवान के ऊपर, और अगर भगवान के टीका में अक्षत टिक जाते हैं, अक्षत लग जाता है, तो ये बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। छोटी छोटी बात को आप अगर ध्यान में रखते हुए पूजा करोगे तो आपको अच्छा बहुत लगेगा, अंदर से एक पॉजिटिविटी फील होगा। फिर हम भगवान को फूल चढ़ा देंगे, ओम पुष्पम समर्पयामि, इस तरह से बोलते हुए भगवान को हम फूल चढ़ा देंगे। लक्ष्मी गणेश जी की पूजा के बाद हम माता रानी की पूजा करेंगे। तो सबसे पहले उनको हम वस्त्र स्वरूप कलावा चढ़ाएंगे। फिर आपके पास जो भी अपने चुनरी लेके आए हैं या पिछले साल से आपके पास चुनरी है, वो चुनरी चढ़ाएंगे, माँ को चुनरी समर्पित करेंगे और फिर रोली से माँ का तिलक करेंगे। तो देखिए इस समय 10 महाविद्याओं का पूजन किया जाता है, लेकिन 10 महाविद्याओं का पूजन हमेशा ही किसी न किसी योग्य गुरु के सानिध्य में रह के ही करना चाहिए। साधारण गृहस्थ लोग जो होते हैं माता का 9 सौम्य स्वरूप की पूजा नॉर्मल नवरात्रि की तरह ही करते हैं। इस समय किया गया जप, तप, ध्यान, दान बहुत ही महत्व रखते हैं। किसी भी मंत्र का सिद्धि लाभ इस समय किया जा सकता है। कोई भी मनोकामना पूर्ण करने के लिए माँ का आराधना इस समय बहुत ज़्यादा महत्व रखते हैं। तो गृहस्थ लोग अति अवश्य ही माँ का 9 स्वरूप जो सौम्य स्वरूप है उनकी पूजन जरूर करें। तो देखिए माँ को अभी हम फूल चढ़ा दिए हैं और इसके बाद जो ना धूप दीप तो हमने पहले ही प्रज्वलित किया है। तो डेली का पूजा में भी आपको पंचोपचार पूजा करनी है, जिसमें सुगंधी होती है यानी कि चंदन, अष्टगंधा चंदन टीका वगैरह लगाया जाता है, फिर धूप दीप किया जाता है और फिर जो है ना नैवेद्य पुष्प चढ़ाया जाता है, फिर नैवेद्य यानी कि कोई भोग प्रसाद चढ़ाया जाता है। भोग प्रसाद में आप चाहे तो कोई भी जो ऋतु फल आता है वो चढ़ा सकते हैं और कोशिश कीजिए कि थोड़ा सा कुछ मीठा बना के माँ को रोज़ भोग में चढ़ाने के लिए, जैसे किसी दिन हलवा, किसी दिन खीर वगैरह बना लिया, तो इस हिसाब से। इसके बाद देखिए आप लोगों को एक महा उपाय बता रही हूँ, पूजा करें या ना करें, आप व्रत रखें या ना रखें, दो काम आपको जरूर करनी है। एक, माता रानी के सामने सुबह और शाम एक एक घी की दीपक या तिल के तेल के दीपक जरूर प्रज्वलित करें। और दूसरा, अब माँ के सामने एक सिंदूर की डब्बी रखें, नया कोरा सिंदूर या माँ का जो सिंदूर है वो वाला, माँ को सिंदूर लगाइए, 3 बार लगाइए और हाथ में बचा हुआ सिंदूर जो होता है वो अपनी सिर पे लगाइए, अपनी मांग में लगाइए, अपनी कपाल में लगाइए। ज़रूर ये काम कर लेना और ये अपनी सुहाग के लिए आशीर्वाद मांग लेना, ये काम आपको ज़रूर करनी चाहिए। और इस पूजा में जो है ना नवरात्रि, गुप्त नवरात्रि में सबसे ज़्यादा महत्व रखता है कि आप क्या पाठ कर रहे हो, आप किस मंत्र का सिद्ध करना चाहते हो, कि मंत्र जप कर रहे हो, कितनी माला जप कर रहे हो इसके। तो देखिए इस समय आप दुर्गा सप्तशती पाठ कर सकते हैं, नवरात्रों के जो 9 दिन की कथाएं आती है वो पाठ कर सकते हैं। और बिल्कुल अगर आपके पास समय नहीं है तो एकदम पतली सी एक बुक आती है दुर्गा चालीसा, इसमें संस्कृत और हिंदी दोनों का दिया रहता है, तो आप जिस भाषा में भी पढ़ने में सामर्थ्य है तो आप उस भाषा में पढ़ सकते हैं और डेली पढ़ सकते हैं। आज से लेकर 40 दिनों तक, मतलब नवरात्रि की पहले दिन से लेकर 40 दिनों तक अगर आप हनुमान चालीसा पढ़ने का संकल्प लेके शुरू करते हैं तो आपके घर में किसी भी प्रकार का बाधा विपत्ति नहीं रहेगा, कोई भी ऊपरी बाधा नहीं रहेगा, किसी भी प्रकार का नज़र दोष या नेगेटिव एनर्जी अगर है तो वो ख़त्म हो जाएगी। तो आप ज़रूर इस तरह से पढ़ना और जब भी पढ़ेंगे हाथ में थोड़ी सी एक फूल लेके पढ़ना, खाली हाथ जो है ना कथा नहीं पढ़ा जाता है। पहले दिन ही थोड़ी सी आप दक्षिणा चढ़ा दीजिए, रोज़ चढ़ा नहीं चढ़ाएंगे तो कोई बात नहीं, लेकिन पहले दिन जरूर चढ़ाइए, जिसको बाद में हम दान स्वरूप दे देंगे। माँ के लिए कम से कम थोड़ी सी आपको जो सुहाग का सामग्री है वो लाना चाहिए। और बाद में आप चाहे तो इसको किसी ब्राह्मणी को दान कर सकते हैं, घर के बड़े को दान कर सकते हैं, या अपना भी माता के प्रसाद स्वरूप यूज़ कर सकते हैं, जिसमें हल्दी, जिसमें मेहंदी, कुमकुम, बिंदी, चूड़िया वगैरह होनी चाहिए। इसके बाद देखिए इस तरह से आप जब पाठ आपका संपूर्ण हो जाता है उसके बाद हम करेंगे आरती। तो आरती सबसे आखिर में किया जाता है, लास्ट में आरती होती है, इस बात का ध्यान रखें। पाठ वगैरह कंप्लीट होने के बाद ही आप आरती करें। और सुबह का पाठ अगर नहीं कर पाते हैं तो आप दोपहर शाम को कभी भी जो है ना एक समय के ठीक कर लीजिए, उसमें पाठ कर सकते हैं। आप लोग भी थोड़ी सी आरती ले लीजिए, आप हमारे परिवार के सदस्य हैं, हमारे ऊपर इतनी विश्वास रखना और मतलब मुझे बहुत ही एनर्जी देती है कि आप लोगों का विश्वास देख के मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो आपकी मेरे परिवार के सभी लोग अच्छे से रहे, माँ के आशीर्वाद मिले, यही मैं प्रार्थना करूँगी। आरती होने के बाद हाथ में थोड़ी सी जल लेके आरती के चारों तरफ आप घुमा लीजिए, इसको आचमन करना कहते हैं। 3 बार ऐसे घुमाने के बाद जल को भूमि में छोड़ दीजिएगा। तो देखिए इसी तरह से बहुत ही सरल तरीके से हम जो है ना पूजा कर सकते हैं। पाठ में ज़्यादा ध्यान दें, कोई भी मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं, अपने गुरु मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं, कोई भी मंत्र आप सिद्ध कर सकते हैं इस समय। तो आशा करती हूँ दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है। वीडियो अगर आप लोगों के लिए थोड़ी सी भी यूज़फुल है तो please like share and comment, channel को सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी भाई बंधुओं को जय माता दी।